Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक नए क्रिएटर हैं या फिर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल शुरू नहीं किया है लेकिन आप अपना यूट्यूब चैनल शुरू करने की सोच रहे हैं, आप सोच रहे हैं कि मैं अपना यूट्यूब चैनल बनाऊं, उससे अर्निंग करूं, तो आपके माइंड में एक क्वेश्चन हमेशा रहता होगा कि यूट्यूब की फ़र्स्ट पेमेंट कब आती है, कितनी आती है, क्या-क्या करना पड़ता है हमें पे-, पहली पेमेंट लेने के लिए। ये सारे डाउट्स आपके माइंड में रहते होंगे और आज की इस वीडियो में मैं आपके इन सारे डाउट्स को क्लियर करने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि आपकी यूट्यूब की फ़र्स्ट पेमेंट जो होती है, पहली कमाई जो होती है, वो कब आती है, कैसे आती है, आपको क्या-क्या करना पड़ता है अपनी पहली पेमेंट को लेने के लिए और कितनी आती है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ, आपको अच्छे से समझाने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको एक यूट्यूब चैनल बनाना होगा। यूट्यूब चैनल कैसे बनाते हैं अगर आपको ये सीखना है तो मैंने इस पे ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, आप वहां से जाके इजीली उसे सीख सकते हैं। अच्छे से मैंने उसमें एक्सप्लेन करके बताया हुआ है। अब यूट्यूब चैनल तो आपने बना लिया, उसके बाद आपको अपनी वीडियोज़ उस पर डालनी पड़ेंगी। जिस कैटेगरी का आपने चैनल बनाया है उससे रिलेटेड आपको वीडियोज़ बनानी पड़ेंगी, मेहनत करनी पड़ेगी, उस पर वीडियोज़ डालनी पड़ेंगी। और वीडियोज़ डालने के बाद जब आपके 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का क्राइटेरिया जब पूरा हो जाएगा, मतलब आपको अपने यूट्यूब चैनल को मोनेटाइज करवाने के लिए 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे की रिक्वायरमेंट होती है, जब वो आपके कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद आप अपने चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए भेजेंगे और उसी बीच आप अपना गूगल एडसेंस का अकाउंट भी वहाँ पे क्रिएट कर लेंगे। गूगल एडसेंस का अकाउंट जब आप बनाएंगे तो उसमें आप सही सही डिटेल्स भरेंगे, जो भी डिटेल्स उसमें पूछेगा वो आपको सही सही डालनी है, बिल्कुल जो आपकी बैंक अकाउंट में है, ठीक है, उसी से रिलेटेड आपको बिल्कुल जेन्युइन उसमें डिटेल्स भरनी है। जब आपका गूगल एडसेंस भी बन जाएगा और उधर से आपका जब चैनल मोनेटाइजेशन के लिए जाएगा, आपका सब कुछ जेन्युइन रहेगा, आपकी वीडियोस कोई कॉपीराइट नहीं होगा, तो आपका चैनल सक्सेसफुली मोनेटाइज हो जाएगा। उसके बाद आपके चैनल के ऊपर एड्स चलने लग जाएंगी, मतलब आपकी कमाई होनी शुरू हो जाएगी। आप जो भी वीडियोस डालेंगे आगे जितनी भी डालेंगे या आपकी जो पुरानी वीडियोस भी हैं उन सब पे एड्स चलने लग जाएगी, जिससे आपकी कमाई आएगी, ठीक है। और उधर गूगल एडसेंस में आपको आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करना होगा। आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करने के बाद आपको पिन वेरिफिकेशन करना होगा। गूगल एडसेंस आपके एड्रेस पे जो आपने डाला होगा उस पे एक पिन भेजता है, उसे आपको वेरीफाई करना होगा, आपका पिन वेरिफिकेशन हो जाएगा। उसके बाद आप अपना बैंक अकाउंट उसमें ऐड कर सकते हैं, ठीक है। बैंक अकाउंट आपने ऐड कर दिया और इधर आप यूट्यूब से कमाई कर रहे हैं और यूट्यूब से जो भी कमाई कर रहे हैं आप डेली की, वो आपकी गूगल एडसेंस में जाती रहेगी। और जब आपके सौ डॉलर हो जाएंगे टोटल गूगल एडसेंस के अंदर, जब सौ डॉलर आपके हो जाएंगे उसके बाद आपकी जो गूगल एडसेंस से पेमेंट जो है यूट्यूब से, वो हर महीने की 21 तारीख को रिलीज़ की जाती है गूगल एडसेंस से। जो आपके सौ डॉलर जब हो जाते हैं, मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है सौ डॉलर की गूगल एडसेंस के अंदर। जब गूगल एडसेंस में आपके सौ डॉलर हो जाएंगे तो वो जो आपकी पेमेंट है वो यूट्यूब रिलीज़ कर देता है गूगल एडसेंस के थ्रू और वो आपके बैंक अकाउंट में आ जाती है। अगर आपने सरकारी बैंक लगाया हुआ है तो उसमें थोड़ी सी मुश्किल आपको आ सकती है, उसमें थोड़ी सी आपको बैंक में भी जाना पड़ सकता है, कुछ ज़्यादा दिन लग सकते हैं उसमें। और अगर आपने प्राइवेट बैंक उसमें ऐड किया हुआ है तो उसमें आपको जल्दी से जल्दी एक दो दिन के अंदर ही अपनी पेमेंट देखने को मिल जाती है। तो इसलिए आजकल जितने भी नए यूट्यूबर्स हैं, नए क्रिएटर्स हैं, वो प्राइवेट बैंक ही अपना यूज़ कर रहे हैं। जैसे आपका आईसीआई बैंक हो गया, एक्सिस बैंक हो गया, येस बैंक हो गया, इन बैंकों को ऐड करते हैं तो इनमें आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। इनमें आपके एक दो दिन के अंदर ही ऑटोमेटिक आपके बैंक में पैसे ट्रांसफ़र हो जाते हैं। तो अब आप ये अच्छे से समझ गए होंगे कि आपको अपनी YouTube की फ़र्स्ट पेमेंट लेने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है। आपको सब कुछ जेन्युइन रखना पड़ता है, उसमें सारी डिटेल्स आपको जेन्युइन फिल करनी पड़ती हैं। और मैं भी आपसे यही कहूँगा कि आप अपना अगर यूट्यूब चैनल बनाना चाहते हैं उस पर वीडियो डालें, मेहनत करें। और अगर अभी तक आपकी फ़र्स्ट पेमेंट नहीं आई है तो आपको संयम बनाए रखना है, मेहनत करते रहना है, ठीक है। आपके जब सौ डॉलर हो जाएंगे तो वो ऑटोमेटिक आपके बैंक में ट्रांसफ़र हो जाएगी। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.